प्राइम नंबर का दिफिनिसन नंबर का दिफिनिसन है कि या तो उसको वन से डिवाइड होता है या तो खुद से डिवाइड होता है कहने का मतलब कि उसके सिर्फ और सिर्फ दो ही फैक्टर होते हैं दो से ज़्यादा फैक्टर नहीं होते हैं उसको हम प्राइम नंबर बोलते हैं आगे आपको पता है कि एक से सो के बीच में कितने प्राइम नंबर आते हैं तो टोटल आपको 46 प्राइम नंबर मिलते हैं देखिए आपको अगर नहीं पता है तो आप यहाँ पर कल्कुलेट कर सकते हैं आपको प्राइम नंबर किसको बोलते हैं प्राइम नंबर का 2, 3, 5, 7 7 के बाद आएगा आपका 11, 13, 17, 19 और उसके बाद आएगा आपका 23, 23 के बाद आता है 29, 29 के बाद आता है 31, 31 के बाद आता है 37, 37 के बाद आता है 41, 41 के बाद आता है 43, 43 के बाद 47, 47 के बाद आएगा आपका 53, 53 के बाद आता है आपका 59, 59 के बाद आता है 61, 61 के बाद आता है 67 और 71 आता है 73 आता है 79 आता है 83 आता है आपका 89 आता है और last number आपका 97 आता है तो 1,200 के बीच में आपके total number 25 prime number आते हैं ठीक है बच्चों इसके आगे आगे आपको 101 से 200 तक comment करना है हमको कि उसके बीच में हम बता रहे हैं आपको टोटल 21 नमबर आते हैं तो 21 नमबर आप काउंट करके हमको कमेंट में बताएंगे और आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसका आपको कितना नॉलेजबल वीडियो है इसके बारे में भी आप कमेंट करके बताएंगे और वीडि झाल झाल